भाई देखो मैं कल ही बोला था कि कोई भी 0.25.0 में जिसका जिसका क्रेस हो रहा है वो मत खेलो 0.24.0 खेलो तो बहुत सारे बंदे खेलने लग गए लेकिन उसके बाद क्या हुआ न भाई कि फिर से अपडेट आ गया 0.24.0 अपडेट में तो बहुत सारे बंदे क्या किया किय दिए बहुत सारे बंदे अपडेट कर लिए अब जो लोब अपडेट कर लिए उलों का फिर से करेस होने लगा तो वो लोग पूछ रहें कि रावन भाई अब क्या करें बताओös मैंने तो अपडेट कर लिया और बहुत सारे बंदे 0.25.0 अपडेट में है तो वो लोग पूछ रहें कि भाई बता मैं क्या करूँ मेरा कैसे सही होगा तो यार गाईज देखो इस वाले वीडियो में हम उसी टॉपिक पे बात करेंगे और जो भी अपडेट आया है उसमें चले गए हैं अगर उन लोग का क्रेस प्रब्लम आ रहा है तो देखो भाई तुम्हारा एक ही सोलूसन है तुम क्या करो 0.24.0 अपडेट है ना डाउनलोड करो और गेस्ट आईडी से खेलू ठीक है मैं तो अभी यही सजेस्ट करूंगा क्योंकि भाई 0.25.0 में प्रब्लम क्रेस होते ही रहेगा होते ही रहेगा ठीक है उसका अभी तक कोई भी सोलूसन नहीं आया है मैं पहले ही बता देता हूं तुम लोग का मेन आईडी है ना इधर ओपे नहीं होने वाला है 0.24.0 अपडेट में जो लोग अल्रेडी 0.25.0 अपडेट में चले गया है तो भाई अब देखो सीधी बात नो बकवास की इसमें कुछ भी नहीं आया है ठीक है मतलब कि जिन लोगों का अपडेट आया है ठीक है और वो लोग अपडेट कर लिये हैं तो वो लोग सीधिवी 0.25.0 अपडेट में चले जा रहे हैं ठीक है और उधर जाने के बाद क्या हो रहा है अब भाई साब लोग का गेम क्रेश हो रहा है बस यही कुछ निव है भाई 0.25.0 अपडेट में लेकिन हाँ 0.25.0 अपडेट में तुम लोगों को हैकर देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि भाई साब उधर है आईडी हो रहा है सबके बैन तो बंदे है अब लगा नहीं रह नहीं है कुल लोगों में अपडेट आया है तो हमकितन तुम अपडेट सेक्ष्यूर ना थिक्ति ना लोग करो फिर बाई और समय समय का मैं हूँ न हमेशा अपडेट देते रहूंगा ताकि तुम लोग आईडी आईडी भी सेफ रहे ठीक है और कुछ भी गलत कांड मत करो नहीं तो इन फ्यूचर प्रावलम हो सकती